तनाव दूर करने के दस तरीके। एक, रोज़ सुबह सूर्योदय से पहले उठने का प्रयास करें और मॉर्निंग वॉक पर जाएं। यदि नहीं जा पाएँ तो जिम भी ज्वाइन कर सकते हैं। उससे तन और मन स्वस्थ तरोताज़ा रहेंगे। दो, सकारात्मक सोच रखने से और रोज़ योग करने से तनाव दूर होता है। तीन, ऑफिस की समस्या घर पर और घर की समस्या ऑफिस में ना लेकर जाएं। इससे आपका ऑफिस का भी कार्य प्रभावित नहीं होगा और घर पर भी अच्छा माहौल बना रहेगा। चार, ऑफिस से घर जाने के बाद बच्चों के साथ भी समय बिताएं। उनके साथ खेलने से भी व्यक्ति तनाव मुक्त होता है। पाँच, यदि आप विवाहित हैं तो भी और यदि आप अविवाहित हैं तो भी महीने में कम से कम दो बार परिवार के साथ घूमने जाएं व परिवार के साथ बाहर खाना खाएं, जिससे माहौल अच्छा बना रहेगा। छः, अपने पसंद के गाने सुनने और गुनगुनाने से भी माहौल बदल जाता है और इंसान तनाव मुक्त महसूस करता है। सात, मेडिटेशन अर्थात ध्यान करें, जिससे कि एकाग्रता बढ़े, ताकि शोरगुल के बीच भी कार्य करना पड़े तो भी आपके कार्य पर कोई फर्क ना पड़े। आठ, जब भी किसी से मिले तो चेहरे पर मुस्कुराहट बराबर बनी रहनी चाहिए। छोटी छोटी बातों पर तनाव ना लें और ऐसी बातों का उसी समय त्याग कर दें। नौ, गलतियां हर इंसान से होती हैं। जो गलती हो गई है उस पर अफसोस ना करें और ना ही तनाव में आए, क्योंकि जो हो चुका है उसे कंप्यूटर की तरह वास्तविक जीवन में हम अंडू नहीं कर सकते, उसकी सिर्फ भरपाई ही की जा सकती है। जैसे कि यदि आपके पास हज़ार रुपए गिर गए हैं और आपको पता है कि अब मिलना मुश्किल है, तो उस बात को लेकर ना बैठे रहें, बल्कि यह ध्यान रखें कि आगे से ऐसा ना हो। दस, अपने लिए समय निकालें और अपने शौक़ पूरे करने का प्रयास करें। हर हाल में खुश रहने की कोशिश करें। स्वस्थ रहने के 21 नियम। एक, सुबह के समय खाली पेट दो गिलास गुनगुना पानी पिएं। दो, सुबह खाली पेट कभी भी चाय मत पिएं। तीन, दिन में आठ से बारह गिलास पानी सिप सिप करके ज़रूर पिएं। चार, अपनी दवा को कभी भी ठंडे पानी से ना लें। पाँच, सुबह खाने के साथ जूस पीना चाहिए।
छः, खाना कम से कम बत्तीस बार चबा कर खाएं। सात, खाने के समय पानी कभी ना पिएं, तीस मिनट पहले या बाद में ही पिएं। आठ, खाने में सफ़ेद नमक बिल्कुल बंद करें, सेंधा नमक का ही प्रयोग करें। नौ, खाना खाने के बाद सौंफ गुड़ जरूर खाएं। दस, सुबह या दोपहर के समय साधारण दही लें। ग्यारह, खट्टे फलों का सेवन रात में ना करें। बारह, जिन्हें कब्ज रहती है वह शाम के समय पपीता जरूर खाएं। तेरह, टीवी या मोबाइल देखते हुए खाना कभी ना खाएं। चौदह, रात को सोते समय अपने पास मोबाइल ना रखें। पंद्रह, सुबह नाश्ते से पहले और रात में खाने के बाद पाँच सौ कदम जरूर चलें। सोलह, रात के समय दही, चावल, राजमा ना खाएं। सतारह, फ्रिज में रखा ठंडा पानी ना पिएं। अठारह, रात के समय दांत साफ करके और एक गिलास पानी पीकर सोएं। उन्नीस, शाम पाँच बजे के बाद भारी भोजन ना करें। बीस, हमेशा अपने बाएं कान से फ़ोन कॉल का जवाब दें। इक्कीस, रात में दस बजे से चार बजे तक सोएं। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।